दोस्तों, भारत में आज हर दिन 22 लाग से भी जादा food orders डिलिवर किये जाते हैं Especially pandemic के बाद online food delivery का business लगातार ग्रो कर रहा है एक report के मताबिक 2020 में इंडिया के food delivery market लगभग 3 billion dollars की थी जिसमें 70% market share अके लिए Zomato और Swiggy का है और अनुमान लगाया गया है कि 2025 तक ये market 35% से grow करके 13 billion dollars का हो जाएगा लेकिन क्या आप जाते हैं कि इंडिया में food delivery business Zomato या Swiggy ने नहीं बलकि मुंबई की एक local company ने 1890 में ही शुरू कर दिया था जिया, असल में हम बात कर रहे हैं world famous डबबा वाला की जो नहीं जानते हैं उनके लिए बता दे कि डबबा वाला मुंबई-based एक tiffin delivery company है जो आपके घर का बना हुआ खाना घर से उठा कर आपके office में पहुँचाते हैं और lunch होने के बाद खाली डबबा आपके घर वापस deliver करते हैं इनका tiffin delivery system इतना unique और static है कि इनका नाम Guinness Book of World Records में दर्ज किया गया है लेकिन क्या आप जानते हैं कि 130 साल से अपनी services दे रहा डबबा वाला इस समय काफी मुश्किनों से जूज रहा है और इनका business 95% तक घट चुका है तो हमेशा कि दर इस startup एनलिस पर आपका स्वागत है जहां हम business, startups और entrepreneurship से जुड़े वीडियोज बनाते हैं और आज की इस वीडियो में हम जाएंगे डबबा वाला business मुंबई में कैसे इतना बड़ा बना इसकी शुरुवात कैसे हुई और आज स्रीजोमेटो जैसी कमपनिया किस तरह से इस business को जड़ से खतम कर रही है तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों डबबा वाला business जो की पूरी मुंबई में फैला हुआ था वो अचानक से दो सालों में किस तरह से बंद हुआ इसके पीशे दो major regions हैं जिनके बारे में हम बाद में बात करेंगे लेगिन इससे पहले आए जान लेते हैं कि आखिरकार डबबा वाला business किस तरह से शुरू हुआ था और ये मुंबई में कैसे काम करता है दोस्तो मुंबई में टिफिन सर्विसिस की शुरूबात सन 1890 में हुई जब एक पार्सी बैंकर को अपने office में घर का बना खाना खाने के लिए चाहिए था इसके लिए उन्होंने एक डिबबे वाले को हायर किया जिसके बाद कई लोगों को ये आईडिया वाकई में बहुत पसंदा है और देखते ही देखते टिफिन डिलिवरी की मांग बढ़ती चली गए ऐसा कहा जाता है कि महादू हावजी बचे नाम के व्यक्ति ने सबसे पहले मुंबई में नूतन टिफिन सर्विसेज की शुरुवात की थी और इसे ही आज डबबा वाला या डबबे वाले के नाम से जाना जाता है शुरुवात में डबबा वाला सर्विसेज नियर बाई लोकेशन तक ही सीमित था और साथ ही इनके ग्राहक भी बहुत कम थे लेकिन जैसे जैसे समय बीता गया डबबा वाला डिलिवरी की मांग बढ़ती गई अगर हम वर्तमान की बात करें तो अभी डबबा वाला के साथ पांच हजार से भी जादा लोग जुड़े हुए हैं जो हर दिन दो लाग से भी जादा टिफिन बॉक्स लोगों तक पहुँचाते हैं अब ये लोग डिलिवरी के लिए साइकल और मुंबई की लोकल ट्रेन की सहायता लेते हैं ताकि लोगों तक उनका लंच बॉक्स समय पर पहुँचाये जा सके आप ओफिस के लिए लेट हो सकते हैं लेकिन एक टिफिन वाला आपका लंच आप तक पहुचाने में कभी भी लेट नहीं हो सकता ये मातर तीन घंटे में आपका टिफिन बॉक्स आपके ओफिस टेवल तक पहुचा देते हैं दबबा वाला के साथ जोड़ी जादा तर लोग पढ़े लिखे नहीं होते हैं इनमें से 75 प्रतिशत लोग तो ऐसे हैं यानि कि 75 पर सिट लोग ऐसे हैं जो पांच भी पास भी नहीं है आज इनका बिजनस मॉडल भारत के सर्वश्रिष्ट आयाटी कॉलेज के साथ-साथ विश्व प्रसुद्य विश्व विद्यालेओं में भी बच्चों को पढ़ाया जाता है अब सवाल ये उड़ता है कि इतना बड़ा बिजनस मॉडल जिसे विदेशों में पढ़ाया जाता है आकरकार बंद होने की कगार पर क्यों पहुंच गया दरसल दोस्तों डबबा वाला बिजनस की बरवादी के पीछे दो मेजर रीजन्स हैं जिसमें से पहला है पैंडमिक और दूसरा है जुमेटो एंड स्विगी वो कैसे आये जानते हैं साल 2020 ये तो आपको यादी होगा ना जब हमारे देश में कोविट पैंडमिक आया था जिसने सभी की जिंदेगियों में उथल पुथल मचा कर रग दी थी लोगों को घरों के अंदर बंद होकर रहना पड़ा था लाखों छोटे बिजनसेज बंद हो गए थे और नजाने कितने मिलियंस लोग बेरोजगार हो गए थे जिसका सीधा सीधा असर डबबा वाला पर भी पड़ा था दरसल लोगडाउन के कारण स्टूल और ऑफिस बंद होके थे लोगों ने घर से काम करना शुरू कर दिया था जिसके चलते अब उन्हें टिफिन की जरूरत नहीं थी इसका निगटिव इंपक्ट कुछी दिनों में डबबा वाला पर दिखाई देने लगा जहां पहले 5000 से भी ज़्यादा employees हर रोज 2 लाख डबबों को लोगों तक पहुचाते थे और जिनकी रोजी रोटी सिर्फ इसी से चलती थी लोगडाउन ने उनका काम चीन लिया बहुत से लोग अपना खर्च उठाने के लिए मजदूरी का काम करने लगे कुछ लोग खेतों में काम करने लगे तो कुछ सिक्योरिटी गार्ड बन गए पेट तो पालना था लेकिन अभी भी डबबा वाला को उम्मीद ही कि जब हालात नॉर्मल होंगे तो उनका बिजनस और एम्पलॉई फिर से पहले की तरह मुंबई की भीड से भरी सडकों पर दोड़ते हुए मुस्कुराते हुए डबबे पकड़ते हुए नजर आएंगे और लोगों तक पहुचाते हुए नजर आएंगे लेकिन कोविट के बाद इनके सामने महमारी से भी सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो गई और वो थी Swiggy and Zomato Food Delivery Companies जिन्होंने खुद Tiffin Services शुरू कर दी असलमें ये लोगों को बहुत से offers प्रोवाइड करते थे इसलिए लोगों ने भी डबबा वाला के बजाए Zomato और Swiggy से खाना ओर्डर करना शुरू कर दिया जहां पहले Zomato और Swiggy सिर्फ रेस्टरों का खाना ही उनके कस्टूमर्स तक पहुँचाने का काम करते थे बाद में ये घर का खाना भी उन तक पहुँचाने लगे अब चुकि ये दोनों एक डिजिटल प्लाटफॉर्म है जहां से मिनिटों में ही खाना ओर्डर और डिलिवर हो जाता है इसी वज़े से इसने बहुत ही जल्दी डबा वाला के कस्टूमर्स छीन लिए इनी सब रीजन से अब डबा वाला बिजनस बंद होने की कगार पर पहुँच गया है जहां पहले इसमें 5000 लोग काम करते थे वहीं अब 1000 लोग काम कर रहे हैं और इसके लावा पहले जहां पर पर सन हरोज 30-35 डिबे डिलिवर किये जाते थे वहीं अब ये संक्या घट कर सिर्फ 4-5 रह गई है अब दोस्तों जहां सभी लोगों को लग रहा था कि शायद डबा वाला बिजनस पूरी तरह से खतम हो जाएगा लेकिन वहीं दूसरी तरफ डबा वाला अभी भी किसी तरह सर्वाइफ करने में कामियाब रहा है अब ये घर से ओफिस तक खाना डिलिवर तो करते ही थे लेकिन ऑक्टूबर 2020 में इन्हों ने रेस्टों से भी खाना डिलिवर करने का काम शुरू कर दिया यानि कि Zomato ने इनके बिजनस में हाट डाला तो इन्होंने Zomato के बिजनस में हाट डालना शुरू कर दिया जिसमें impresario जैसे बड़े restaurants ने डबा वाले को खुब support किया और उनके साथ partnership कर ली इसके साथ ही अपने बिजनस को डिजिटल बनाने के लिए डबा वाला ने 2020 में ही अपनी वेबसाइट digitalडबावाला.com भी लॉंच कर दिया जिसके दहत अब customers वेबसाइट पर जाकर अपना खाना order कर सकते हैं और online payment के साथ साथ monthly और annual subscription भी ले सकते हैं लेकिन आपको जानकर अपसोस होगा कि इस वेबसाइट से भी डबावाला बिजनस को कुछ खास फाइदा नहीं मिल रहा है क्योंकि बहुत से लोग जो पहले डबावाला service के साथ जुड़े हुए थे उससे अलग होने के बाद उन्होंने खुद की food delivery service शुरू कर दी है अब सवाल ही उड़ता है कि क्या डबावाला 130 साल पुरानी अपनी legacy वापस पास सकेगा या फिर ये business इतिहास का सिर्फ एक उदाहरन बनकर रह जाएगा जिसे हम बस YouTube वीडियोज और यहाँ वहाँ लोगों के मुझ से सुनेंगे दरसल ये पूरी दरसे डबावाला customers पर depend करता है क्योंकि अभी भी completely offices नहीं खुले हैं और बहुत से लोग work from home कर रहे हैं तो हो सकता है कि जब सारी चीज़ें पहले की तरह normal हो जाएं और डबावाला company फिर से profit बनाना शुरू कर दे डबावाला की सबसे प्यारी बात ये थी कि इनके customers इन पर trust बहुत किया करते थे क्योंकि गभी भी उनके घर से खाने के लावा कोई दूसरी चीज़ जैसे की पैसे या कोई important documents मंगवाने होते थे तो डबावाला उसे बहुत ही इमानदारी के साथ डिलिवर कर दिया करते थे इसी trust और इमानदारी के कारण ही डबावाला business मुंबई में इतना जादा famous और फैला हुआ था तो हो सकता है कि जब city पहले वाली speed पर आ जाए अपनी रफतार पर चलने लगे तो डबावाली service भी उसी रफतार से चलने लग जाए और अच्छी हो जाए इसके लावर डबावाला खुद भी अपनी services के साथ लगतार experiments कर रहे हाली में इसने courier based company paper and parcel के साथ में भी partnership की है यहाँ तक कि डबावाला ने खुद की courier service भी शुरू कर दी है और अगर ऐसा ही रहा तो आने वाले समय में हो सकता है कि डबावाला एक delivery logistics की तरह फिर से business में जबरदस्त comeback करता हुआ दीखे लेकिन ऐसा सच में होता है या नहीं यह हमें आने वाले वक्त में पता चलेगा बागी experiments और tries और efforts तो करने पड़ेंगे ना बागी आज की हमारी इस वीडियो में फिलाल इतना ही आपको वीडियो चे लगी हो तो इसे like share जरूर कीजेगा और अगर चैनल पर नई है तो subscribe भी जरूर कर लीजेगा मिलते हैं जल्दी ऐसे ही एक और interesting वीडियो में तब तक के लिए good bye